नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
इंडिया की बैठक में शामिल होने के लिए आज मुंबई रवाना होंगे Cm Hemant. मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन इंडिया की मुंबई बैठक में शामिल होंगे। सूत्रों के अनुसार वह गुरुवार को मुंबई रवाना होंगे। हेमंत सोरेन लगातार इंडिया की बैठकों में सक्रिय भूमिका में रहे हैं। वह भाजपा के विरोध में लगातार मुखर हैं। माना जा रहा है कि मुंबई में बैठक में सीटों के तालमेल को लेकर भी बात आगे बढ़ सकती है। बता दें, पिछले लोकसभा चुनाव में Jharkhand में यूपीए में कांग्रेस को नौ और झामुमो को चार सीटें मिली थी। एक सीट रायत के हिस्से में गई थी। सूत्रों के अनुसार इस बार झामुमो बड़े भाई की भूमिका चाहता है, पर उसने सीटों की दावेदारी नहीं की है। दिल्ली में कांग्रेस की पिछले दिनों हुई बैठक में नौ सीटों पर दावेदारी की जा चुकी है। Jharkhand में बिजली संकट बढ़ा। Jharkhand में बिजली संकट गहरा गया है। बिजली की मांग व आपूर्ति में करीब 350 मेगावाट का अंतर हो गया है। इस कारण Ranchi सहित तमाम शहरों और ग्रामीण इलाकों में लोड शेडिंग हो रही है। शहरों में दो तो ग्रामीण इलाकों में तीन घंटे से अधिक की बिजली कटौती हो रही है। शाम के वक्त ज़्यादा परेशानी हो रही है। जानकारी के अनुसार एनटीपीसी के हरलीपल्ली प्लांट में उत्पादन प्रभावित हो गया है। यहाँ से 130 मेगावाट बिजली Jharkhand को मिलती थी। दूसरी ओर तेनुघाट की दूसरी यूनिट में भी ट्यूब लीकेज हो गया है। पहली यूनिट मरम्मत की प्रक्रिया में है। यहाँ से करीब 350 मेगावाट की आपूर्ति बंद है। सेंट्रल पूल से 1000 के बदले में सिर्फ 700 मेगावाट ही बिजली मिल रही है। फर्जी सर्टिफिकेट पर बहाल 214 पारा शिक्षकों को हटाने की तैयारी। Jharkhand के 214 पारा शिक्षकों को हटाने की राज्य सरकार तैयारी कर रही है। फर्जी सर्टिफिकेट पर बहाल ऐसे पारा शिक्षकों की पहचान प्रमाण पत्र जांच के दौरान कर ली गई है। अब तक की जांच प्रक्रिया में गलत रूप से बहाल 431 पारा शिक्षकों को चिन्हित किया गया, जिसमें से 217 को सेवामुक्त किया जा चुका है। जो फर्जी पारा शिक्षक बच गए हैं, उन्हें जल्द सेवा से हटाने का निर्देश दिया गया है। बता दें, राज्य के पारा शिक्षकों के सर्टिफिकेट की जांच पिछले सवा साल से चल रहा है। इकसठ हजार पारा शिक्षकों में से अब उन्नीस सौ बयासी पारा शिक्षकों के सर्टिफिकेट की जांच अब तक पूरी नहीं हो सकी है। अभी भी विभिन्न विश्वविद्यालयों, बोर्ड और संस्थानों में लंबित है। अब तक उनसठ हजार पारा शिक्षकों के सर्टिफिकेट की जांच हो चुकी है। इसमें से 431 पारा शिक्षक गलत रूप से बहाल पाए गए। इसमें से दो सौ चौरासी पारा शिक्षक फर्जी सर्टिफिकेट के आधार पर बहाल थे। टेट पास पारा शिक्षक चार के बाद करेंगे आंदोलन। एकीकृत सहायक अध्यापक संघर्ष मोर्चा ने टेट सफल पारा शिक्षकों का 10 दिनों से राजभवन के समक्ष चल रहे आमरण अनशन का समर्थन किया है। मोर्चा ने सरकार को 4 सितंबर तक का अल्टीमेटम दिया है। सरकार ने अगर मांगे नहीं मानी तो 5 सितंबर को काला बिल लगाकर सरकार का विरोध करेंगे और चरणबद्ध आंदोलन की रणनीति भी बनाई जाएगी।
बता दें, मोर्चा के विनोद बिहारी महतो, संजय कुमार दुबे, ऋषिकेश पाठक, सिट्टू सिंह व दशरथ ठाकुर ने संयुक्त रूप से कहा है कि पिछले दस दिनों से राजभवन के समक्ष टेट पास सहायक अध्यापक अपनी मांग को लेकर आमरण अनशन पर बैठे हैं, लेकिन सरकार के द्वारा आज तक कोई पहल नहीं की गई। मोर्चा ने सरकार को 4 सितंबर तक का अल्टीमेटम देते हुए यह कहा है कि इन संगठनों से वार्ता करे और राज्य के बासठ हजार सहायक अध्यापकों के भविष्य के बारे में जो वार्ता हुई थी उस पर अमल जल्द से जल्द किया जाए। यदि ऐसा नहीं होता है तो राज्य के बासठ हजार सहायक अध्यापक शिक्षक दिवस पर काला बिल्ला लगाकर सरकार का विरोध करेंगे। Cm Hemant की याचिका के विरुद्ध ईडी भी पहुंची सुप्रीम कोर्ट। Jharkhand में जमीन घोटाला मामले में मनी लॉन्ड्रिंग के तहत जांच कर रही ईडी के दो दो समन के खिलाफ मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने सर्वोच्च न्यायालय का दरवाजा खटखटाया तो ईडी भी सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई है। मुख्यमंत्री ने सर्वोच्च न्यायालय में ईडी के अधिकार को चुनौती दी है। इसके विरुद्ध ईडी ने भी कैविएट फाइल कर दिए हैं। ईडी ने सर्वोच्च न्यायालय से आग्रह किया है कि उसका बिना पक्ष सुने कोई भी आदेश पारित नहीं करे। ईडी का पक्ष भी सुनना जाना चाहिए। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई के लिए कोई तिथि निर्धारित नहीं की है। संभावना है कि मुख्यमंत्री की ओर से इस मामले में जल्द सुनवाई के लिए आग्रह किया जा सकता है। बता दें, ईडी ने मुख्यमंत्री को पहली बार जमीन घोटाले मामले में 14 अगस्त को समन किया था। वहीं ईडी के पहले समन पर मुख्यमंत्री नहीं पहुंचे थे। उन्होंने समन को असंवैधानिक एवं दुर्भावना से प्रेरित बताया था और समन वापस लेने को कहा था। चाईबासा में करोड़ों की मनरेगा घोटाला, ईडी करेगी जांच। चाईबासा एक बार फिर सुर्खियों में आ गया है। कई दशक पूर्व यह जिला चारा घोटाला मामले को लेकर चर्चा में आया था। इसकी वजह से बिहार के मुख्यमंत्री रहे लालू यादव को सजा हुई थी। इस बार चर्चा का वजह बना है मनरेगा घोटाला। बता दें, Jharkhand हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्र व जस्टिस आनंद सेन की अदालत ने मंगलवार को मतलूब आलम की याचिका पर सुनवाई के बाद ईडी को तथाकथित करोड़ों के मनरेगा घोटाला की प्रारंभिक जांच का आदेश दिया है। याचिका के मुताबिक साल 2006 से 2010 के बीच मनरेगा की योजनाओं में गड़बड़ी की बात सामने आई थी। इसी आधार पर पुलिस ने कुल 14 एफआईआर दर्ज किया था। बाद में साल 2015 में इस गड़बड़ी की जांच की जिम्मेदारी एसीबी को दे दी गई थी, लेकिन साल 2021 तक कोई खुलासा नहीं होने पर चाईबासा के मतलूब आलम ने पीआईएल संख्या छब्बीस सौ अठारह बाई दो हज़ार इक्कीस दायर कर निष्पक्ष एजेंसी से जांच कराने की मांग की थी। Jharkhand को मिला पहला सीआईडी थाना। Jharkhand में अपराध अनुसंधान विभाग यानी सीआईडी का पहला थाना खुल गया है। बुधवार को सीआईडी डीजी अनुराग गुप्ता के द्वारा सीआईडी थाना का विधिवत रूप से उद्घाटन किया गया। सीआईडी थाना के पहले थाना प्रभारी इंस्पेक्टर ब्रह्मदेव प्रसाद को बनाया गया है। बता दें, Jharkhand पुलिस मुख्यालय के निर्देश के बाद आखिरकार Jharkhand सीआईडी का पहला थाना Ranchi में खोला गया। इसकी विधिवत रूप से शुरुआत भी कर दी गई। उन्नीस चौरानवे बैच के इंस्पेक्टर ब्रह्मदेव प्रसाद को सीआईडी थाने का पहला प्रभारी बनाया गया है। गृह करा एवं आपदा प्रबंधन विभाग के द्वारा साल 2016 से ही सीआईडी थाने के लिए अधिसूचना जारी कर दी गई थी, लेकिन कुछ वजहों से लगातार इसके निर्माण में देरी हो रही थी। Jharkhand में 2 सितंबर तक बारिश में कमी। Jharkhand में सामान्य से 36 प्रतिशत कम मानसूनी वर्षा हुई है। Jharkhand के 24 में से इक्कीस जिलों में वर्षपात सामान्य से कम रिकॉर्ड हुआ है, जबकि सिमडेगा, गोड्डा और साहिबगंज ऐसे मात्र तीन जिले हैं जहां वर्षा सामान्य या उससे अधिक हुई है। चतरा जिले की स्थिति सबसे अधिक खराब है। चतरा में सामान्य से तिरसठ प्रतिशत कम वर्षा हुई है। ऐसे में मौसम केंद्र रांची द्वारा जारी पूर्वानुमान चिंता को और बढ़ाने वाला है। मौसम केंद्र रांची के अनुसार राज्य में अभी मानसून का सिस्टम कमजोर पड़ गया है और राज्य में कहीं भी एक सितंबर तक अच्छी बारिश की संभावना नहीं के बराबर है। हालांकि दो सितंबर से राज्य के कुछ इलाके में मध्य दर्ज की वर्षा की संभावना जरूर बन रही है। घरेलू गैस सब्सिडी पर सियासत शुरू। केंद्र सरकार के द्वारा घरेलू गैस सिलेंडर पर सब्सिडी दिए जाने के निर्णय से आम लोगों में जहां खुशी है, वहीं इसे लेकर राजनीति भी शुरू हो गई है। मिशन 2024 को ध्यान में रख कर लिए गए इस निर्णय को बीजेपी द्वारा राखी के अवसर पर पीएम मोदी के द्वारा बहनों को सौगात देने की बात कही जा रही है। वहीं विपक्ष भाजपा की इस चाल को साधने में जुटी है। बता दें, गैस सिलेंडर पर दो सौ रुपये की सब्सिडी के लिए पीएम मोदी के प्रति आभार जता रही बीजेपी महिला मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष आरती कुजूर कहती है कि इससे उज्ज्वला योजना की महिलाओं को और भी ज़्यादा लाभ होगा। विपक्ष द्वारा उठाए जा रहे सवाल को खारिज करते हुए आरती कुजूर ने कहा है कि पचहत्तर लाख नए एलपीजी कनेक्शन उज्ज्वला योजना के तहत मुफ्त में दिए जाने के बाद दस पॉइंट तीन पाँच करोड़ उज्ज्वला योजना लाभार्थी की संख्या हो जाएगी, जो एक बहुत बड़ी संख्या है। डुमरी उपचुनाव, मंत्री बन्ना गुप्ता और श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने बेबी देवी के पक्ष में मांगे वोट। डुमरी उपचुनाव को लेकर बुधवार को सत्ता पक्ष के श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने डुमरी विधानसभा क्षेत्र के दानोडी, मंगलो आहार आदि जगहों में चुनावी नुक्कड़ सभा किया। मंत्री श्री भोक्ता ने कहा है कि राज्य के अलग होने के बाद सबसे अधिक सत्ता की चाबी बीजेपी और आजसू के पास रही है। आजसू पार्टी सिर्फ चूल्हा प्रमुख बनकर महिलाओं को बरगलाने की काम करती है। आजसू में पति सांसद तो पत्नी विधायक और भतीजा केंद्रीय अध्यक्ष है। इसके अलावा किसी की जगह आजसू पार्टी में नहीं है। लोग सिर्फ चुनाव में नजर आएंगे, इसके बाद एक सिली तो दूसरा दिल्ली भाग जाएंगे। धन्यवाद।